गोवा में कला अकादमी के पास समुद्र में कान फिल्म फेस्टिवल की तर्ज पर एक यॉट पर फिल्मों के कार्यक्रम करने की इंडियन मोशन पिक्चर प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन की कोशिश बीती रात यहां एक हंगामे में बदल गई। इस यॉट पर निर्देशक अतुल गर्ग की फिल्म चोला के ट्रेलर लॉन्च के दौरान करणी सेना की तरफ से फिल्म में दिखाए गए उन दृश्यों पर कड़ा विरोध जताया गया जिनमें फिल्म का नायक अपने शरीर से भगवा वस्त्र उतारकर आग में जला देता है। अभिनेता मनोज जोशी भी इस कार्यक्रम में मौजूद थे और हंगामा शुरू होते ही वो अपने मित्रों के साथ वहां से निकल गए। गोवा में चल रहे 55वें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के साथ चल रहे फिल्म बाजार में निर्देशक अतुल गर्ग की फिल्म चोला शुक्रवार को दिखाई गई थी। एक प्रोफेसर के संभोग से समाधि तक के जीवन वृत्त पर आधारित कहानी में काम करने वाले देसी विदेशी कलाकारों संग इसका ट्रेलर सार्वजनिक रूप से जारी करने के लिए फिल्म बनाने वालों ने कई दिनों से तैयारियां की थी। कार्यक्रम चूंकि समंदर में तैर रही इम्पा की यॉट पर होना था, लिहाजा इसकी बुकिंग वगैरह भी पहले से ही शुरू हुई और यहां तक कि पहुंचने के लिए लोगों को प्रवेश पत्र भी काफी एडवांस में बांटे गए थे। शनिवार की रात 8 बजे के करीब शुरू हुई पार्टी में पहले तो निर्देशक अतुल गर्ग की कई कड़ियों में बन रही फिल्म फ्रेंचाइजी कश्मीर का ट्रेलर लॉन्च हुआ और इस फ्रेंचाइजी की अगली फिल्म में मुख्य खलनायक की भूमिका निभा रहे अभिनेता हेमंत पांडे को मंच पर बुलाकर उनका अभिनंदन किया गया। फिल्म अभिनेत्री पूनम झावर ने भी मंच पर इस दौरान अपनी मौजूदगी दर्ज कराई और फिर बारी आई फिल्म चोला के ट्रेलर लॉन्च की। ट्रेलर दिखाने के बाद जब कार्यक्रम संचालिका लोगों की राय इस बारे में जान ही रही थी कि वहां मौजूद करणी सेना के नेता सुरजीत सिंह राठौर ने ट्रेलर फिर से चलाने को कहा। दोबारा ट्रेलर चलाने पर करणी सेना नेता सुरजीत सिंह राठौर, जिनका परिचय बाद में संगठन की युवा सेना के अध्यक्ष के रूप में किया गया था, और वहां मौजूद एक और आगंतुक राजेश जैन ने इस ट्रेलर के कुछ दृश्यों पर बवाल मचा दिया। दोनों ने ट्रेलर में भगवा वस्त्र जलाने, तुलसी और रुद्राक्ष की माला जलाने के दृश्य पर आपत्ति जताई और धमकी दी कि बिना ये दृश्य हटाए वो इसे रिलीज नहीं होने देंगे। निर्देशक अतुल गर्ग ने करणी सेना को समझाने की कोशिश की कि हम सही समय आने पर आपको पूरी फिल्म दिखा देंगे। अभिनेता हेमंत पांडे ने भी राठौड़ की आपत्ति पर अपना विरोध जताया और कार्यक्रम में हंगामा होते देख फिल्म के कलाकार और आगंतुक तुरंत यॉट छोड़कर किनारे की तरफ जाने लगे। आपको बता दें कि मनोज जोशी को कार्यक्रम से निकलता देख उनके पीछे पीछे और भी तमाम लोग कार्यक्रम से चले गए। और जानकारी के मुताबिक बात करें तो फिल्म चोला एक ऐसे युवा प्रोफेसर की कहानी है जो आत्मिक शक्ति के लिए एक बाबा के आश्रम में शरण लेकर भगवा चोला धारण करता है, लेकिन उससे भी शांति नहीं मिलती, मन भटकता रहता है। आश्रम में बाबा उसे बताते हैं कि आत्मिक शांति के लिए अंदरूनी शक्ति को पहचानना जरूरी है।
उसके लिए भगवा वस्त्र धारण करने की जरूरत नहीं है। तब प्रोफेसर अपने भगवा वस्त्र, रुद्राक्ष और तुलसी माला को जला देता है और पुनः प्रोफेसर बन जाता है। अतुल गर्ग के मुताबिक फिल्म का संदेश है कि आत्मिक शक्ति और सरल रहने के लिए गृहस्थी का त्याग या साधु सन्यासी बनने की जरूरत नहीं है। बताया ये भी गया है कि करणी सेना के नेता सुरजीत फिल्म के निर्देशक अतुल गर्ग के बुलावे पर ही कार्यक्रम में आए थे। Video desk, amarujala.com।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।